आठ बजे के बुलेटिन की शुरुआत अठारह ब्रेकिंग के साथ। पहली ब्रेकिंग, सोमवार को पूरे देश में लोगों ने धूमधाम और उत्साह से दिवाली मनाई। इस मौके पर चारों तरफ इमारतें और घर रंग बिरंगी लाइटों, झालरों और दियों से रोशन नजर आया। दीपावली के मौके पर लोगों ने एक दूसरे को मिठाइयां बांटकर शुभकामनाएं दी और मंदिरों में भी श्रद्धालुओं की भारी भीड़ जुटी रही। दिवाली की शाम से ही पटाखों के साथ जश्न मनाने का सिलसिला शुरू हुआ, जिसके चलते देर रात तक आसमान में रंग बिरंगी आतिशबाजियां होती रही। दूसरी ब्रेकिंग, सैनिकों के साथ दिवाली मनाने के लिए पीएम मोदी सोमवार को कारगिल पहुंचे। जवानों के बीच पहुंचकर पीएम काफी खुश नजर आए। पीएम मोदी ने सेना के जवानों के साथ मिलकर वंदे मातरम गीत गाया। इसके लिए विशेष आयोजन भी किया गया था, जिसमें पीएम ने भी गाना गाया। जवानों को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा, मेरे लिए तो मेरा परिवार आप ही सब है, आपके बीच आकर मेरी दीपावली की मिठास और बढ़ जाती है। तीसरी ब्रेकिंग का रुख करते हैं। दीपावली के मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की और दोनों ने एक दूसरे को दीपावली की शुभकामनाएं दी। साथ ही उन्होंने संपूर्ण मानवता के लिए शांति, समृद्धि और बेहतर कल की इच्छा जताई। पीएम मोदी ने उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ को भी उनके आवास पर पहुंचकर दिवाली की बधाई दी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मुलाकात की तस्वीरें साझा करते हुए ट्विटर कर अपना अनुभव साझा किया। चौथी ब्रेकिंग, देश की राजधानी दिल्ली और एन सी आर में दीपावली की सुबह से ही वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी air quality index बेहद खराब श्रेणी में रहा, जो रात होने के साथ पटाखों के धुएं से और बिगड़ता चला गया। दिल्ली प्रदूषण कंट्रोल कमेटी की रियल टाइम डेटा के मुताबिक दिल्ली की जहांगीरपुरी में दिवाली की रात हवा सामान्य से दस गुना ज्यादा प्रदूषित हो गई। अगली ब्रेकिंग, दीपावली के मौके पर मुंबई में जमकर आतिशबाजी हुई। पटाखों से आसमान में बिखरती रोशनियां देर रात तक दिखी। वहीं मरीन ड्राइव, गिरगांव चौपाटी और वर्ली के सी फेस एरिया में मुंबई के अलग अलग इलाकों में लोग ट्रैफिक से जूझते भी नजर आए। आतिशबाजी से हवा में धुएं का प्रतिशत बढ़ गया, वायु प्रदूषण में इजाफा हो गया, जिससे लोगों का सांस लेना दूभर हो गया। छठी ब्रेकिंग, इस बार दीपावली के महापर्व के बाद आंशिक सूर्य ग्रहण लगेगा और इसकी वजह से कई सालों बाद दीपावली के दूसरे दिन govardhanpuja ना होकर एक दिन का अंतर है। आज भारतीय समय अनुसार सूर्य ग्रहण का समय सोलह बजकर बाईस मिनट से सत्रह बजकर आपको बता दें कि पांच बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा और एक घंटे उन्नीस मिनट का ये सूर्य ग्रहण होगा। अगली ब्रेकिंग का रुख करते हैं। जम्मू कश्मीर में दीपावली का जश्न धूमधाम से मनाया गया। आम लोगों के साथ साथ जवानों ने भी एल ओ सी और आई बी पी पर जश्न के साथ दिवाली का त्योहार मनाया। दक्षिणी कश्मीर के अनंतनाग में सी आर पी एफ के जवानों ने कैंप मुख्यालय में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ दीपावली मनाई और सांप्रदायिक सद्भाव का संदेश दिया। कमांडेंट चालीस बटालियन सी आर पी एफ ने कहा कि वो देश के लिए एकजुट है।
आठवीं ब्रेकिंग, जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में भी जवानों ने धूमधाम से दीपावली मनाई। सी आर पी एफ की बटालियन उनासी के जवानों ने सैकड़ों दीप जलाए, दियों से अपनी बटालियन का नाम लिखा और इसके बाद मिलजुल कर पटाखे जलाकर दिवाली सेलिब्रेट की। जवानों के साथ उनके परिवारों ने भी दिवाली के इस जश्न में हिस्सा लिया। देश की सेवा में तैनात जवानों ने अनार, फुलझड़ी और पटाखे जलाकर दिवाली के जश्न को खास अंदाज में मनाया। नौवीं ब्रेकिंग, ग्रेटर नोएडा के सेक्टर सोलह सी में स्थित वेदांतम सोसाइटी के फ्लैट में अचानक आग लग गई। पटाखों के पास दिया रखने के चलते फ्लैट में आग लगी। फ्लैट में आग तेजी से फैली और अठारहवीं मंजिल को भी चपेट में ले लिया। इसके बाद सोसाइटी में अफरा तफरी मच गई। टावर को तुरंत खाली करा लिया गया। लोगों ने इस मामले में बिल्डर पर कार्रवाई करने की मांग को लेकर देर रात हंगामा भी किया। लोगों का आरोप है कि सूचना देने के एक घंटे बाद दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची। रुक करते हैं अगली ब्रेकिंग का। दीपावली के त्योहार पर कई शहरों में आग लगने की खबरें सामने आई हैं। ताजनगरी आगरा में भी दो मंजिला मकान में भीषण आग लगी। थाना जगदीशपुरा क्षेत्र के घनी आबादी के बीच मकान में लगी आग से भगदड़ मच गई। लोगों का आरोप है कि कई बार फोन करने के बाद भी फायर ब्रिगेड की गाड़ी मौके पर समय पर नहीं पहुंची। ग्यारहवीं ब्रेकिंग, बुलंदशहर के सिकंदराबाद में सोमवार शाम एक गत्ता फैक्ट्री में आग लग गई, जिसमें देखते ही देखते फैक्ट्री में रखा सामान जलकर खाक हो गया। आग के कारणों का फिलहाल पता नहीं चल पाया है। हालांकि आग लगने की सूचना पर दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची, जहां घंटों की मशक्कत के बाद आग पर बमुश्किल काबू पाया गया। बारहवीं ब्रेकिंग, राजधानी दिल्ली के प्रशांत विहार इलाके के एक रेस्टोरेंट में सोमवार शाम आग लग गई, जिसमें रेस्टोरेंट के अंदर कई लोग फंस गए। आग की सूचना पर फायर ब्रिगेड की दस गाड़ियां मौके पर पहुंची। दमकल कर्मियों ने काफी जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पाया और रेस्टोरेंट में लगे जो फंसे हुए लोग थे उनको सुरक्षित बाहर निकाला। तेरहवीं ब्रेकिंग का रुख कर लेते हैं। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में भीषण आग लगने से भी अफरा तफरी मच गई। आग चमड़े के गोदाम में लगी। ये गोदाम बानतल्ला लेदर कॉम्प्लेक्स में था। आग की भीषण लपटें बहुत तेजी से उठी और पूरे गोदाम को अपने आगोश में ले लिया। आग लगने की वजह से गोदाम में रखा माल जलकर राख हो गया। अगली ब्रेकिंग का रुख कर लेते हैं। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में सोमवार शाम एक आतंकी साजिश का खुलासा हुआ। हालांकि इससे पहले कि दहशतगर्द अपनी साजिशों में सफल हो पाते, सुरक्षा बलों ने उनके हौसलों को पस्त कर दिया। दरअसल सुरक्षा बलों को बारामूला श्रीनगर हाईवे पर स्थित अंसारी टोयोटा चौक के पास एक संदिग्ध बैग मिला, जिसमें गैस सिलेंडर रखा हुआ था। सुरक्षा बलों ने एहतियातन उनसे नष्ट कर दिया। और अब रुख कर लेते हैं पंद्रहवीं ब्रेकिंग का। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा, तूफान सितरंग को लेकर I am D ने अलर्ट जारी किया है। तटीय इलाकों में आज भारी बारिश की संभावना है। लोगों से अपील है कि वो बेवजह सुंदरवन समेत समुद्री इलाकों में बाहर जाने से बचें। राज्य सरकार द्वारा इसके लिए पूरी व्यवस्था की गई है।
सोलहवीं ब्रेकिंग, भारतीय मूल के ऋषि सुनक ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री होंगे। कंजर्वेटिव पार्टी के संसदीय दल ने सुनक को नेता चुना। उन्हें चुनौती देने वाली पेनी मार्डोंट ने नाम वापस ले लिया। इसके पहले पूर्व प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने भी नाम वापस ले लिया था। सुनक को करीब दो सौ सांसदों का समर्थन मिला, जबकि पेनी के पास ये आंकड़ा छब्बीस ही रहा। सत्रहवीं ब्रेकिंग, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ब्रिटेन के मनोनीत प्रधानमंत्री ऋषि सुनक को बधाई दी है। पीएम मोदी ने कहा कि जैसे ही आप यूके के पीएम बनते हैं, मैं वैश्विक मुद्दों पर मिलकर काम करने और रोड मैप दो हज़ार तीस को लागू करने के लिए उत्सुक हूं। इसके साथ ही उन्होंने ब्रिटेन में रह रहे भारतीय लोगों को दिवाली की बधाई भी दी। और अठारहवीं ब्रेकिंग, म्यांमार की सेना ने सोमवार को हवाई हमला किया। इसमें साठ से ज्यादा लोगों के मारे जाने की खबर है। बताया जा रहा है कि हवाई हमलों में गायकों और संगीतकारों सहित साठ से ज्यादा लोग मारे गए हैं। ये काचीन जातीय अल्पसंख्यक समूह के मुख्य राजनीतिक संगठन के एक वर्षगांठ समारोह में शामिल होने आए थे। हमला ऐसा समय में हुआ है जब दक्षिण पूर्व एशियाई देशों के विदेश मंत्री म्यांमार व्यापार हिंसा पर चर्चा करने के लिए इंडोनेशिया में एक विशेष बैठक आयोजित करने वाले हैं।